आगरा में एक परियतक के साथ मारपीत का मामला सामने आया है जहां वाहन तच हो जाने के बाद करीब देध दर्जन यूवोकों ने परियतक की बुरी तरह से पिटाई कर दी इस घटना का CCTV फुटेज समाचार एजनसी एनाई ने ट्वीटर पर शेर किया है स्थानिय पुलीस ने संग्यान लेते हुए पाँच आरोपियों को गिरफतार कर लिया अन्या आरोपियों की तलाश जारी है प्राप्त जानकारी के अनुसार घटना सोमवार की है जहां दिल्वी का रहने वाला एक परियतक ताज महल देखने आया था इस दौरान उसकी गाड़ी कुछ लोगों से टच कर गई जिसके बाद देध दरजन लोगों ने लाठी दंडों से उस पर हमला कर दिया इस बीच पीरित खुद को बचाने के लिए पास की दुकान में घुस गया लेकिन बदमाशों ने उसे नहीं छोड़ा और दुकान में घुस कर लाठी डंडे बरसाते रहे मारपीत की घटना दुकान के अंदर लगे CCTV कैमरे में कैद हो गई सहाय पुलीस आयुक्त सयद अरीब एहमद ने कहा कि हमें सूचना मिली की आगरा में एक परियटक को बेरहमी से पीता गया है देखिए कल शाम को ये CCTV फुटेज एक सामने आया और जिसमें देखा गया कि ताजगंज स्थित फतेहाबाद रोड पे बसेई चौकी अंतरगर एक पिठे की दुकान का फुटेज था और उसमें कुछ चार-पांच युवक एक लिवक के साथ मारपीट कर रहा है क्योंकि थाने पर इसकी कोई तहरीर नहीं दी गई थी तो इस वीडियो के बारे में जानकारी की गई और पता चला कि दिल्ली नंबर प्लेट की गाड़ी का ये व्यक्ति था जिसके साथ मारपीट की गई संभावित एक टोरिस्ट था इस घर्टा का तक्काल संग्यान लेत गटना CCTV में कैद हो गई आगे की जाच जारी है